दोस्तों, ये वीडियो बीए, बीएससी, बीकॉम के छात्रों के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाली है। अगर आपकी परीक्षा इसी 2022 में होने वाली है तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि आप सभी को परीक्षा से पहले, यानी कि परीक्षा से पहले कुछ नियम कानून और दिशा निर्देश होते हैं परीक्षा को देने से पहले, वो आपको जरूर जानना चाहिए, नहीं तो आपको बहुत सारी प्रॉब्लम को फेस करना पड़ेगा। जैसे आपके एग्जाम का यानी कि क्वेश्चन पेपर कैसा होगा, एग्जाम कितने, यानी कि एग्जाम में जो क्वेश्चन आएंगे वो कितने नंबर के आएंगे, ठीक है, और पूर्णांक कितने का होगा और समय कितना मिलेगा, बहुत सारी जानकारी होती है। तो आपको ये सब जानना पहले से ज़रूरी होता है, क्वेश्चन किस प्रकार के पूछे जाएंगे, हम किस प्रकार की तैयारी करके जाएं। तो वीडियो को शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा, इस वीडियो में सारी जानकारी देने वाला हूं, वो भी पॉइंट वाइज नई शिक्षा नीति पे आधारित वो भी, ठीक है। वीडियो में आगे बढ़ेंगे, शुरू से लेकर लास्ट तक देखिएगा तभी जानकारी मिल पाएंगी, ठीक है। यहाँ पर लिखा है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति नेप 2020 के अनुसार नवीन परीक्षा प्रारूप हेतु विश्वविद्यालय के दिशा निर्देश। आप सभी को मालूम है कि राष्ट्रीय शिक्षा नीति दो हज़ार बीस में लागू हो चुकी थी, तो उसी के हिसाब से इस बार 2022 में परीक्षाएं कराई जाएंगी, उसी को मद्देनजर रखते हुए, ठीक है। तो मेन मेन पॉइंट हम आपको समझा दे रहे हैं जो कि आपको जानना जरूरी है। जो बीए फर्स्ट ईयर वाले छात्र जिनकी सेमेस्टर वाली परीक्षा होने वाली, उनके लिए दिशा निर्देश यहाँ पर यह दिया गया है कि तीन मेजर विषय, जैसे कि आप सभी के कॉमन सब्जेक्ट होते हैं, जैसे कि मान लीजिए हिंदी, इंग्लिश, सोशोलॉजी, तो तीन सब्जेक्ट तो आप लोगों को हमेशा कंपलसरी माने जाते हैं, हमेशा से आप लोग बीए फर्स्ट ईयर में आप लोगों को देखने को मिलेंगे पिछले कई सालों से लगातार। लेकिन इस बार नई शिक्षा नीति के हिसाब से एक इलेक्टिव यानी कि एक अनिवार्य सब्जेक्ट ऐड किया गया है, जिसकी भी आप लोगों को परीक्षा देनी, यानी कुल मिला के इस बार आप लोगों को चार एग्जाम देने हैं, ठीक है। तीन सब्जेक्ट ये और प्लस एक ये एक्स्ट्रा अनिवार्य सब्जेक्ट, तो चार परीक्षाएं देनी है, जिसमें से जिसके अंक आप लोगों को 75 अंकों की परीक्षा की व्यवस्था की गई है, यानी कि पचहत्तर अंक आप लोगों को जो क्वेश्चन पेपर होगा 75 अंक का होगा, 25 अंक आप लोगों को कॉलेज के माध्यम से, जैसे वो ठीक है आंतरिक मूल्यांकन या फिर कुछ सिस्टम है उनका प्रैक्टिकल सेक्टिकल कुछ मिला के आप लोगों को 25 अंक कॉलेज से मिलने वाले हैं, ठीक है। तो 75 अंक आप लोगों को होगा, तो यानी 75 में से आप कितने अंक हासिल करते हैं, पच्चीस में से कॉलेज वाले कितने देखें, ये आप लोगों के परफॉर्मेंस पे डिपेंड करेगा, ठीक है। हम बढ़ेंगे आगे और लिखा है कि परीक्षा के लिए अनिवार्य प्रश्न पत्र का प्रारूप निम्न प्रकार होगा। तो पॉइंट वाइज करके समझिएगा, नंबर एक समझिए, लिखा है कि प्रत्येक विषय के प्रश्न पत्र के लिए निर्धारित अधिकतम अंक 75 होंगे, तो ये मैंने आपको बता दिया 75 अंक का क्वेश्चन पेपर होगा। दूसरी बात है, प्रत्येक दूसरा नंबर पॉइंट समझिएगा, लिखा है कि प्रत्येक विषय के प्रश्न पत्र के लिए परीक्षा के निर्धारित समय तीन घंटे होगी, यानी कि एग्जाम की जो टाइम टेबल होगा, जो समय की अवधि होगी, कितना टाइम मिलेगा आप लोगों को लिखने के लिए, वो तीन घंटे का होगा। आप सभी को मालूम है कि नई शिक्षा नीति के हिसाब से अब की नई अब की बार ज़्यादातर यूनिवर्सिटियों में जो एग्जाम होगा वो रिटर्न होगा, यानी कि आप लोगों को उत्तर पुस्तिका मिलेगी, उसमें आप लोगों को क्वेश्चन और फिर उसके बाद आंसर लिखना होगा पेन से। हालांकि पिछले कई सालों में लगातार जो एग्जाम हुए हैं बीए फर्स्ट ईयर वाले, उसमें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आए, लेकिन इस बार नई शिक्षा नीति के हिसाब से, ठीक है, आप लोगों की जो परीक्षा वो सब्जेक्टिव होने वाली है। लेकिन हालांकि इस पर भी एक क्वेश्चन मार्क उठ रहा है कि कई यूनिवर्सिटी ऐसी है जहां की सिचुएशन या फिर उनकी जो भी प्रॉब्लम हो या फिर वो जिस बेस पे भी एग्जाम कराना चाह रहे हैं, कुछ यूनिवर्सिटी ऐसी है जो बहुविकल्पीय क्वेश्चन का पैटर्न होने वाला है, यानी कि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन आएंगे, बहुविकल्पीय एक क्वेश्चन रहेगा, चार ऑप्शन आएंगे, जो सही रहेगा उसे आप लोगों को टिक करना होगा ओएमआर सीट पे। कुछ यूनिवर्सिटी जो ऐसे करा रही हैं और कुछ करा रही हैं रिटर्न, तो आप लोग अपनी यूनिवर्सिटी से कॉन्टैक्ट में रहिए, पूछ लीजिए सर इस बार एग्जाम है वो किस प्रकार होने वाले हैं। तो जैसे एग्जाम्पल के लिए मैं बता दूं, अवध यूनिवर्सिटी में इस बार रिटर्न एग्जाम होने वाले हैं और कुछ यूनिवर्सिटी हैं जिन्होंने स्कीम जारी कर दी है, तो वहाँ पर आप लोग टाइम टेबल देख लीजिए। अगर डेढ़ घंटे का टाइम है तो आप लोगों की जो क्वेश्चन पेपर है वो आप लोगों का ओएमआर सीट पर यानी कि बहुविकल्पीय क्वेश्चन आएंगे। अगर टाइम तीन घंटे का है स्कीम में तो आप लोग समझ जाइएगा रिटर्न एग्जाम होने वाला है। सिंपल सा बात है, जहां पर नई स्कीम जारी हुई वो कॉलेज से संपर्क कर लें, ठीक है। और लिखा है कि प्रश्न पत्र दो भाषीय होगा, यानी कि जो क्वेश्चन पेपर होगा वो दो भाषा में होगा, हिंदी और इंग्लिश में होगा, ओके। और लिखा है कि चार नंबर पॉइंट समझते हैं, लिखा है कि प्रश्न पत्र तीन खंडों में विभाजित होगा, खंड आ सेशन ए, खंड बा सेशन बी, खंड सा सेशन सी। तो तीन भागों में विभाजित होगा। खंड फिर हम देखते हैं खंड आ में कैसे क्वेश्चन आएंगे। खंड आ में अति लघुत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे, प्रश्न पत्र यानी कि दस, और यहाँ पर चालीस गलती टाइप हो गया है, यहाँ पर दस प्रश्न पूछे जाएंगे अति लघुत्तरीय, यानी कि सेशन आ में सेशन, ठीक है, सेशन ए खंड आ में जो अति लघु उत्तरीय क्वेश्चन होंगे उसमें आप लोगों को 10 क्वेश्चन पूछे जाएंगे। सभी प्रश्नों का उत्तर देना अनिवार्य होगा। प्रत्येक प्रश्न के लिए दो अंक निर्धारित होंगे, यानी कि 10 दूना 20, 20 नंबर के आप लोगों को अति लघु उत्तरीय प्रश्न आएंगे, ठीक है, 20 क्वेश्चन होंगे और जिस प्रत्येक अंक, प्रत्येक क्वेश्चन के दो अंक निर्धारित होंगे, जिसका आंसर आप लोगों को 50 शब्दों में देना होगा, ये ध्यान रखिएगा। इस खंड से में संबंधित प्रश्न संबंधित विषय के संपूर्ण पाठाचार्य से पूछे जाएंगे, यानी कुल मिला के मेन पॉइंट आप समझ गए। खंड बा में लघु उत्तरीय प्रश्न पूछे जाएंगे, जो कि आठ जो प्रश्नों की संख्या होगी, ठीक है, वो आठ होगी, ठीक है, जिसके लिए आप लोगों को आ, सात अंक प्रोवाइड किए जाएंगे, ठीक है, ध्यान दीजिएगा। आठ प्रश्न मुद्रित होंगे जिनमें से पांच प्रश्नों के उत्तर देंगे, यानी कि आठ प्रश्न आएंगे जिसमें से आप लोगों को जो भी यानी कि अनिवार्य जो है वो पाँच है, पांच क्वेश्चनों को आप लोगों को आंसर देना अनिवार्य है। तो कौन से आप लोगों को जिसके बारे में अधिक जानकारी वही पांच क्वेश्चन का आंसर आप लोग दे दीजिएगा, वो भी 200 शब्दों में देना है, अधिकतम 200 शब्द, ध्यान रखिएगा 200 शब्दों में। अगला पॉइंट है खंड सा दीर्घ उत्तरीय है, जिसमें चार प्रश्न मुद्रित होंगे, जिसमें से आप लोगों को दो प्रश्न करने होंगे। प्रत्येक प्रश्न के लिए दस अंक निर्धारित किए गए हैं, यानी कि कुल मिला के चार क्वेश्चन आएंगे, जिसमें से दो के, जिसके बारे में नॉलेज है आप लोगों को दो क्वेश्चन का आंसर दे दीजिएगा और प्रत्येक क्वेश्चन के दस नंबर मिलेंगे, ठीक है, यानी कुल मिला के बीस अंक आप लोगों को मिलने वाले हैं दीर्घ उत्तरीय में। तो ये रहा पूरा का पूरा एग्जाम का पैटर्न, कैसे एग्जाम में क्वेश्चन आएंगे, कितना टाइम मिलेगा, कैसे पेपर होंगे और कितने अधि लघु उत्तरीय आएंगे, कितने लघु उत्तरीय, कितने विस्तृत उत्तरीय, पूरा का पूरा मैंने जानकारी दे दी है। अभी भी कोई क्वेश्चन है, कोई सुझाव है तो Telegram Link मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन में, कमेंट में आप लोग अपना भर दीजिए कि जो भी पूछना हम रिप्लाई देने की पूरी कोशिश करेंगे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में और भी अपडेट के साथ, तब तक के लिए जय हिंद। क्लास ज्वाइन कर लीजिएगा, अभी आने वाली है, ठीक है।